Poonawalla, इसमें क्या गलत है? सही तो कह रहे हैं राजकुमार भाटी कि भाई ये देखिए ये तो सही बात है और ये एक सैद्धांतिक बात है कि दुनिया भर से सारे परमाणु हथियार खत्म होने चाहिए।
देखिए, मैं इनका भी जवाब दूँगा। 15-20 सेकंड पहले मुझे अपनी प्राथमिक बातें कहने दीजिए, फिर भाटी जी का जवाब दूँगा।
हाँ।
ऐसा है कि अब तो लग रहा है कि एक का मैनिफेस्टो मुस्लिम लीग पाकिस्तान ने छापा है, एक का मैनिफेस्टो कम्युनिस्ट पार्टी चाइना ने छापा और एक का मैनिफेस्टो मुस्लिम पार्टी ऑफ बांग्लादेश ने छापा है। अब किसका किसने छापा है देखिए। अब मैं एक एक करके बोलता हूँ। देखिए, इन्होंने कहा कि होमी भाभा ने शुरू किया, इंदिरा जी ने करवाया, पर सोनिया जी क्या कहती थी, अब सुनिए कान खोल के। 98 में जब ब्लास्ट किया था परमाणु, तब एक सेकंड
लेकिन इसी के साथ साथ मैं ये कहना चाहती हूँ कि सच्ची शक्ति संयम में है, उसका खुलेआम प्रदर्शन और इस्तेमाल करने में नहीं।
सुनिए, आगे भी सुनिए,
मैं याद दिलाना चाहती हूँ कि विज्ञान का विकास के लिए प्रयोग, प्रयोग करने से भारत के करोड़ों गरीब बेसहारा देशवासियों का कहीं ज्यादा फायदा होगा।
सुनिए हम्म मतलब कि परमाणु शक्ति में विज्ञान का इस्तेमाल ना हो, गरीबों का। क्या ये दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है क्या? क्या अगर गरीबों का विकास, आज 25 करोड़ लोग निकले हैं गरीबी से, तो क्या परमाणु शक्ति को हम लोग त्याग दे क्योंकि गरीबों को निकालना गरीबी से? पूरी बात हो जाने दीजिए।
नहीं नहीं, मैं आपको नहीं टोक रहा हूँ, मैं तो केवल
दूसरा, हाँ, दूसरी बात, भाटी जी ने बिल्कुल सही कहा, सैद्धांतिक रूप से ईमानदारी से यह कहा जाए कि पूरी दुनिया में डिसआर्मामेंट हो, यह बात सही है, पर लेफ्ट पार्टी की चालाकी देखिए, नॉर्थ कोरिया के किम जोंग उन जब टेस्ट कराते हैं तो उन्होंने वेलकम किया और कहा कि यह अमेरिका के इंपीरियल स्टैंड को करारा जवाब है। परंतु अब मैं आपको सुनाना चाहता हूं कि इन्होंने क्या क्या लिखा, और केवल न्यूक्लियर स्टैंड पे नहीं, ये तो उन्होंने कहा है कि remove, complete elimination of nuclear weapons and other weapons for India. पर दूसरा सुनिए, भारत अपने सारे military base particularly US base में से हटा दे और इंडियन ओशन से हटा दे। उसके अलावा Bharat Indian navy, air force और मिलिट्री फैसिलिटी और रिफ्यूलिंग स्टेशनिंग पर्पस के लिए किसी उस देश में ना करे जिस देश में कोई भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा हो। क्यों भाई? और उसके अलावा सुनिए, भारत अपने सारे यूनाइटेड स्टेट्स के साथ अपने सारे अलायंसेस तोड़ दे। और उसके बाद भारत अपने सारे फाउंडेशनल अग्रीमेंट यूनाइटेड स्टेट्स के साथ खत्म कर दे। और उसके बाद भारत क्वाड से भी भारत बाहर आ जाए। क्वाड की शुरुआत और यूनाइटेड स्टेट्स के साथ अच्छे रिश्तों की और भी बेहतरी के लिए मनमोहन सिंह ने पैरवी की थी।
हाँ।
अब मैं पूछना चाहता हूं कि कभी आप अफजल गुरु की पैरवी करते हैं, कभी याकूब की पैरवी करते हैं, कभी सिमी के पक्ष में बोलते हैं, और आज आप चाहते हैं कि चाइना मजबूत, और चाइना के लिए भी बोला है, सुनिए, चाइना के लिए बोलते हैं कि चाइना के साथ जो है negotiated settlement of border dispute with China, मतलब यूएस के साथ तो सारे करार खत्म कर दो और चाइना के साथ जाकर करार कर दो और बॉर्डर उनको जो अक्साई चीन इन्होंने नेहरू जी ने दे दिया वो दे दो।
नहीं, निगोशिएटेड निगोशिएटेड
ये उनकी बात।
मानक जी मैं एक टिप्पणी करना चाहूँगा।
सेटलमेंट तो चल ही रहा है, तो चल भी रहा है।
हाँ नहीं, नेगोशिएटेड सेट, एक सेकेंड, नेगोशिएटेड सेटलमेंट क्या था कि जब नेहरू जी ने कच्चा थीवू सौंप दिया, उनको पूछा कच्चा थीवू, तो आज भी दिग्विजय सिंह, और तब नेहरू जी कहते थे ये इनकॉन्सिक्वेंशियल है, दे दो।
नहीं नहीं, चाइना की बात हो रही है।
नेगोशिएटेड सेटलमेंट क्या हो रहा है? चाइना अक्साई चीन पे बोला था कि ये इस पे कोई एक टुकड़ी जमीन में, सुनिए मैं आपको बता रहा हूं, नेगोशिएटेड सेटलमेंट, हाँ तो मैं वही कह रहा हूं ना, नेगोशिएटेड सेटलमेंट नहीं होता है।
अरे निगोशिएटेड सेटलमेंट गलत क्या है उसमें? निगोशिएटेड सेटलमेंट तो ये सरकार भी कर रही है ना।
मैं आपसे क्या कह रहा हूं, वो कह रहे हैं कि जो आपका है वहां पे दे दिया है अक्साई चीन को, जो नेहरू जी ने कहा वहां पे टुकड़ी घास नहीं उगती तो दे दीजिए।
अच्छा ठीक है, अब मुझे ये बताइए।
और जो आखिरी बात, आखिरी बात
मानक जी एक टिप्पणी मैं, मैं
हाँ आ रहा हूं।
जो इन्होंने कहा, शायद सु, सुजाता जी को पता नहीं है, किसी एक पार्टी का स्टैंडिंग MOU अगर किसी चाइना के साथ है तो वो कांग्रेस का है। और चाइना ने ऑफिशियली आरजीएफ में, राजीव गांधी फाउंडेशन में चाइना की सरकार से पैसा लिया है।
अच्छा ठीक है, अब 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 शहज, अब शहजाद, ओके, अब देश, अब वापस देश पर आइए।
इसीलिए मुझे लगता है चीन का चंदा और चीन का धंधा और एजेंडा कौन आगे करता है।
ओके, अब वापस देश में आइए और मुझे ये बताइए शहजाद, लेफ्ट पार्टियों की आज कितना प्रभाव उनका रह गया है, कितने लोग उनको वोट करते हैं, कितनी उनकी सीटें रह गई हैं?
हाँ, देश में आता
दो राज्यों में मुश्किल से उनका बहुत ही सीमित प्रभाव रह गया है।
अच्छा,
इंडिया गठबंधन में 36 पार्टियां हैं, आपको भी पता है।
हम्म,
ऐसे में एक छोटे से दल का घोषणा पत्र उठाकर, परमाणु हथियारों वाला मुद्दा उठाकर आप सिर्फ ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहे हैं।
बहुत अच्छा सवाल मानक जी। लेफ्ट तो छोटी छोटी पार्टी है, कहीं उसका कुछ बचा नहीं है, तो कांग्रेस जैसी बड़ी पार्टी भी खंडन नहीं कर पा रही है शो में।
कर तो दिया उन्होंने, अपना स्टैंड बता दिया।
कहां खंडन किया ना, खंडन नहीं किया। एक सेकंड सुनिए, जो अभी मैंने बताया कांग्रेस तो खंडन कर ही नहीं सकती क्योंकि सोनिया जी भी इसी विचारधारा से हैं, सोनिया जी भी यही राय रखती है, वरना सोनिया जी और लेफ्ट दोनों का खंडन करना पड़ेगा।
हाँ
नहीं, एक सेकंड, दूसरी बात,
नहीं, ए, ए, एक मिनट, एक, एक, एक मिनट, एक मिनट, वन सेकंड, वन सेकंड। हम तो सुनते हैं कि हम तो सुनते हैं कि जब नरसिम्हा राव की कुर्सी गई थी और उसके बाद वाजपेयी जी आए थे, तब वो एक पर्ची देकर गए थे वाजपेयी जी को कि अधूरा काम मेरा पूरा करिएगा आप।
हम्म, नरसिम्हा राव जी को ये मानते हैं अपना, मणिशंकर अय्यर ने किताब के विमोचन में, जिसमें प्रथम पंक्ति में सोनिया जी बैठी थी, उन्होंने किताब में बोला और मंच पे बोला कि Narasimha Rao was first prime minister of BJP. आज तक कांग्रेस ने ऑफिशियली इसका खंडन किया। दूसरी बात, एक लास्ट बात, एक लास्ट बात, एक लास्ट बात, एक लास्ट एक लास्ट सेंटेंस, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं, कांग्रेस कैटेगोरिकल कॉन्डेमनेशन करे कि हमारे परमाणु हथियार यूनिलैटरली हम खत्म करें और पाकिस्तान और चाइना को एडवांटेज दे, यह अस्वीकार्य।
हर्षवर्धन त्रिपाठी, क्या मैं सही कह रहा हूं क्या? एक, एक सेकंड, एक सेकंड, बस एक सेकंड। हाँ ओके, हर्षवर्धन त्रिपाठी, त्रिपाठी जी जरा मुझे, हर्षवर्धन जी जरा।
पहले खंडन करे, खंडन करो कांग्रेस।